क्वेश्चन है कि प्रथम दस प्राकृत संख्याओं की माध्यिका ज्ञात करें। पिछले क्लास में हम लोग माध्यिका निकालना सीखे थे और इस क्लास में हम लोग माध्यिका के, माध्यिका पर आधारित कुछ क्वेश्चन करेंगे। तो देखो यहाँ पर तो प्रथम दस प्राकृत संख्या तो पहले दस प्राकृत संख्या लिख ले। प्राकृत संख्या किसको कहते हैं? गिनती की संख्या को प्राकृत संख्या हाँ प्राकृत संख्या कहते हैं। तो हम लोग पहले तो प्राकृत संख्या दस लिख लेंगे। दस प्राकृत संख्या बोल रहा है तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, मिनट इसको कलर चेंज करने दीजिए। आइए तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और दस। ये हम लोग दस प्राकृत संख्या लिख लिए और हम लोग को माध्यिका ज्ञात करना है। तो देखते हैं इसमें पदों की संख्या कितनी है। जब हम लोग बताए थे माध्यिका ज्ञात करने के लिए, आप पिछले वीडियो में देख लीजिएगा, ठीक है। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ये पदों की संख्या कितनी है? दस है। और हाँ तो दस क्या होता है? सम संख्या होता है।
कम संख्या
तो सम संख्या के लिए माध्यिका ज्ञात करने के लिए हम क्या बताए थे कि बीच का दो संख्या, हाँ बीच का दो संख्या लेकर, ठीक है, कोई बीच का दो संख्या लेकर हम लोग क्या करेंगे, उसका माध्यिका ज्ञात कर देंगे। जैसे कि एक, दो, तीन, चार, इधर से चार कर दिए, एक, दो, तीन, चार, चार इधर से हो गया, तो बीच में कौन बच गया? पाँच और छः बच गया। तो इसका माध्यिका बराबर क्या हो जाएगा? हाँ पाँच प्लस छः बट्टा दो, यानी ग्यारह बट्टा दो, यानी पाँच दशमलव पाँच हमारा हमारा क्या हो जाएगा? माध्यिका हो जाएगा। ठीक है, है ना, है ना आसान माध्यिका निकालना?
हाँ हाँ।
चलो ठीक, माध्यिका निकालना बहुत ही आसान है, अब बहुलक निकालना तो इससे भी आसान है। आइए, तो पाँच के प्रथम दस गुणजों की माध्यिका, गुणज क्या होता है? गुणज का मतलब जानते हैं क्या होता है? पाँच का गुणज अगर लिखना होगा दस तक,
हाँ हाँ पाँच से पूरा पूरा कट जाए।
ठीक है, लेकिन पाँच का दस गुणज लिखने के लिए कहेंगे तो क्या करेंगे हम लोग?
पाँच को तो पाँच गुने
पाँच का पहाड़ा पढ़ देंगे। प्रथम दस गुणज बोल रहा है ना, दस गुणज बोल रहा है, तो हम लोग पाँच का पहाड़ा पढ़ देंगे। हाँ कि समझा? पाँच का प्रथम दस गुणज क्या होता है?
हाँ।
क्वेश्चन बना था,
हाँ, पाँच दस पंद्रह।
पाँच दस पंद्रह, मतलब पचास तक लग हम इसको लिख देंगे। दस तक हम, हाँ पाँच का पहाड़ा दस बार पढ़ देंगे। पचास पच्चीस, पाँच छः तीस, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच है चालीस, पाँच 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 नौ पैंतालीस और पाँच ढाई पचास।
तो समझ रहे हो ना प्रियांशु? पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पचास, पैंतालीस, पचास। तो अब इसमें भी देख रहे हैं तो पदों की संख्या कितनी है? पदों की संख्या कितनी पदों की संख्या हाँ पदों की संख्या इसमें भी दस है।
दस दस।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। दस है तो पदों की संख्या दस है मतलब क्या है? सम है। ठीक है? सम है। तो सम के लिए हम लोग क्या बताए थे? कि सम के लिए बताए थे कि हम लोग का बीच का दो संख्या लेना है, यानी एक, दो, तीन, चार, इधर से चार हम लोग छाट दिए और इधर से चार हम लोग छाट दिए, बीच में बच गया कौन? ट्वेंटी फाइव और थर्टी। तो इसका माध्यिका क्या हो जाएगा? माध्यिका बराबर पच्चीस, पैंतालीस होगा, ठीक है, जोड़ो, पच्चीस प्लस तीस बाई टू, तो क्या, हाँ, फिफ्टी फाइव बाई टू, तो ये क्या हो जाएगा?
पचपन पचपन।
ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव। हाँ ठीक है, चलो बहुत अच्छा। तो ये समझ में आ गया माध्यिका ज्ञात करने के ट्रिक, मतलब पिछले वीडियो में बताए थे उसी अनुसार इसको देख लेना, ठीक है। चलो
ठीक। बहुलक पढ़ेंगे।
अब देखिए, अभी देखो पहले निम्नलिखित आंकड़ा बढ़ते क्रम में लिखा हुआ है। निम्नलिखित आंकड़ा जो है बढ़ते क्रम में पहले से ही दे दिया हुआ है और हमको कह रहा है कि x का वैल्यू ज्ञात करिए, ठीक है, x का वैल्यू ज्ञात करिए, और हमको माध्यिका भी दे दिया हुआ है तेईस। देखो तो ये बढ़ते क्रम में तो पहले से ही दिया हुआ है, कोई दिक्कत है ना है, ये ये तो पहले से ही बढ़ते क्रम में दिया हुआ है।
नहीं।
तो हम लोग इसमें पदों की संख्या गिनते हैं, क्या वो है one two three four five six seven eight nine ten. इसमें भी पदों की संख्या कितनी है? पदों की संख्या इसमें भी हम लोग को दस है, मतलब ये भी सम संख्या है, मतलब दस है तो यानी सम है, है ना, सम है। तो हम लोग क्या करेंगे, बीच का दो संख्या लेकर ऐड करके बटा दो कर देंगे। तो बीच का दो संख्या कौन कौन है? ट्वेंटी टू और प्लस एक्स है, क्या ये ना माध्यिका ट्वेंटी टू प्लस एक्स और बटा टू कर देते हैं तो हम लोग माध्यिका निकल जाता है।
हाँ।
और माध्यिका कितना दिया हुआ है? तेईस दिया हुआ है।
ग्यारह।
देखो वन टू थ्री फोर, तो इधर यहाँ से बाईस और एक्स बचा और वन टू थ्री फोर हो गया। तो अब बाईस प्लस एक्स बटा टू इक्वल टू क्या हो गया? ट्वेंटी थ्री हो गया। तो अब क्या हो जाएगा? ट्वेंटी थ्री यहाँ पर माध्यिका नहीं दिया हुआ है कि माध्यिका पहले से दिया हुआ है ट्वेंटी थ्री।
हाँ हाँ।
तो बाईस plus x equal to twenty three into two, यानी क्या हो गया? फोर्टी सिक्स हो गया। तो हम लोग करेंगे बाईस plus x equal to forty six. तो अब आगे बनाएंगे हम लोग, तो हम लोग के पास x बराबर क्या आ जाएगा? फोर्टी सिक्स, हाँ ट्वेंटी टू था, ये ट्वेंटी टू है, तो और forty six minus twenty two हो जाएगा, तो कितना हो गया? सिक्स माइनस टू गया तो फोर हो जाएगा, और फोर माइनस टू गया तो ट्वेंटी फोर हो गया। हो गया। इतना करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, इतना करने के बाद जो हम लोग इतना ट्वेंटी फोर, ये तो ये इसका एक्स का वैल्यू आ गया, यानी इस संख्या का वैल्यू आ गया एक्स, ठीक है। अब अब जो भी, अब क्या कर रहा है आगे क्वेश्चन कि यदि बत्तीस को, ये जो यहाँ पे बत्तीस है उसको बदल कर अगर तेईस कर दिया जाए, ठीक है, बत्तीस के जगह पे अगर हम लोग तेईस लिख देते हैं तो तब हमारा माध्यिका क्या होगा, यही बताना है। तो हमारा नई माध्यिका क्या होगी वही बताना है। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, अब देखिए तेईस यहाँ पे आ गया, लेकिन अब इसको आरोही क्रम में पहले सजाएंगे, ठीक है, नई माध्यिका के लिए, नई माध्यिका के लिए हम लोग आरोही क्रम में सजाएंगे। नई माध्यिका के लिए अब पहले लिखो नई संख्या बराबर, नई संख्या क्या हो जाएगा आरोही क्रम में, नई संख्या आरोही क्रम में, हाँ आरोही क्रम में, आरोही क्रम में, चलिए आरोही क्रम में क्या हो जाएगा देख लीजिए, बारह चौदह सत्रह बीस बाईस, और उसके बाद तेईस हो जाएगा, बाईस के बाद तेईस होगा ना, क्योंकि बत्तीस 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 की जगह पर हमको तेईस लेना है, ठीक है। चलो उसी तरह लिखेंगे हम लोग, नई संख्या आरोही क्रम में क्या हो जाएगा बारह, हम लोग हाँ बारह चौदह सत्रह, बारह चौदह सत्रह बीस बाईस, और बत्तीस की जगह पर तेईस लेना था तो तेईस यहाँ पे चला आएगा, तेईस आ जाएगा, और एक्स के जगह पे चौबीस आया था तो चौबीस हो जाएगा, क्या एक्स के जगह पर चौबीस आया था, फिर उसका छब्बीस लिखेंगे, चौबीस लिखेंगे, छब्बीस लिखेंगे, फिर अट्ठाईस लिखेंगे, फिर उसके बाद छत्तीस लिखेंगे, यही ना होगा।
चौदह बीस
देखो तो अभी भी पदों की संख्या कितनी है, देखो तो गिनो तो, गिनो पदों की संख्या बराबर क्या है, हाँ दस है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, तो पदों की संख्या दस है, मतलब सम है।
दस गो।
तो हम लोग क्या करते थे, बीच के दो संख्या को लेकर हम लोग बटा दो कर देते थे, तो क्या हो जाता था, मेरा माध्यिका निकल जाता था। तो नई माध्यिका बराबर क्या हो जाएगा, अब
पाँच
नई माध्यिका बराबर क्या हो जाएगा, हम लोग देखिए एक दो तीन चार, यहाँ से पांचवा संख्या और छठा संख्या, ये बीच का संख्या हो गया, एक दो तीन चार, ये चार हम लोग इधर से हटा दिए और चार इधर से हटा दिए, तो बच गया बाईस और तेईस। तो बाईस प्लस तेईस और बट्टा दो, तो फोर्टी फाइव बाई टू, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नई माध्यिका बराबर बाईस दशमलव पाँच आंसर।
पैंतालीस
ठीक है, ये समझ में आ गया, कोई दिक्कत?
हाँ।
चलो क्या दिक्कत है,
कोई दिक्कत नहीं।
चलो हाँ अब ये वाला क्वेश्चन देखिए, माइक ऑफ करो, आ जाओ। चलो अब देखते हैं हम लोग ये वाला क्वेश्चन, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है कि चौबीस चौबीस, तेईस, ए ए माइनस वन, ट्वेल्व और सिक्सटीन की माध्यिका ज्ञात करना है। ए का वैल्यू तो हमको पता है नहीं, तो कैसे निकालेंगे? तो देखो यहाँ पे यहाँ पे दे भी दिया हुआ है कि जहाँ दस, बीस, तीस, चालीस और पचास का माध्य क्या है, ए देखो ये माध्य दिया हुआ है। और माध्य के लिए हम लोग क्या करते थे, माध्य के लिए हम लोग करते थे कि सभी प्रेक्षणों का योग, सभी प्रेक्षणों का योग बट्टे कुल संख्या। क्या, तो सभी प्रेक्षण कितना है, दस है प्लस बीस है। देखिए माध्य के जगह पे हम लोग ए लिख देंगे, क्योंकि हमको यहाँ पे माध्य बराबर क्या दिया हुआ है, ए दिया हुआ है। दस प्लस बीस प्लस तीस प्लस चालीस प्लस पचास। अब बट्टे क्या वो संख्या है, पाँच वो संख्या है, तो बट्टा पाँच कर देंगे। अब इसको जोड़िए, दस बीस तीस तीस साठ चालीस सौ एक सौ पचास हो गया। क्या जोड़ने पे एक सौ पचास आ जाएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फाइव से ये थर्टी बार में कट जाएगा, फाइव बार थर्टी बार में कट जाएगा, तो थर्टी इसका माध्य हो गया, यानी ए का वैल्यू हम लोग को थर्टी आ गया। क्या आ गया, थर्टी आ गया। अब अब संख्या बराबर क्या हो जाएगा, जो जो मतलब ए की जगह पे अब संख्या बराबर क्या हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, तेईस हो जाएगा। ए के जगह पे हम लोग क्या रखेंगे, थर्टी हो जाएगा, और ए माइनस वन करेंगे तो क्या होगा, थर्टी में से एक एक जाएगा तो ट्वेंटी नाइन होगा, थर्टी माइनस वन की जाएगा तो ट्वेंटी नाइन हो जाएगा। फिर उसके बाद ट्वेल्व हो जाएगा और सिक्सटीन हो जाएगा। अब इसी का हमको माध्यिका ज्ञात करना है, तो इसका माध्यिका ज्ञात करने के लिए पहले क्या करेंगे, आरोही क्रम में इसको सजाएंगे हम लोग। आरोही क्रम में इस संख्या को सजाएंगे तो क्या आएगा, पहले बारह,
बारह सोलह
तेईस, चौबीस, उनतीस और तीस। अब देखो इसमें क्या वो संख्या है, तो पदों की संख्या क्या है, पदों की संख्या क्या है, छः गो है। हाँ, तो पदों की संख्या छः है मतलब सम है, तो माध्यिका बराबर क्या हो जाएगा, माध्यिका बराबर क्या हो जाएगा, एक दो, इधर से दो हटा देंगे और इधर से भी दो हटा देंगे, तो ये बीच वाला दो गो संख्या जो है वही क्या हो जाएगा, इसको जोड़ के बटा दो कर देंगे, twenty three plus twenty four अब बाई
चालीस।
टू, तो फोर्टी सेवन बाई टू, तो शायद क्या हो जाएगा अब, हाँ ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव, हाँ ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यही माध्य हमारा क्या था, क्वेश्चन था और बनाना था, ठीक है। हाँ।